नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. A name 2022 horoscope. तो अगर आपका नाम का पहला लेटर ए से शुरू होता है तो आपके लिए 2022 क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है आपके धन की स्थिति, सामाजिक स्थिति, पारिवारिक स्थिति, मानसिक और यहाँ तक कि धन की स्थिति। चलिए जानते हैं विस्तार से, लेकिन उसके पहले एक और बात जान लें। अगर आपके जन्म की तिथि मालूम नहीं है तो नाम के पहले लेटर से आप अपने आने वाले साल के बारे में तो जान ही सकते हैं, लेकिन ए नाम जो ए लेटर है ना, अगर हम अंक ज्योतिष की माने तो ए लेटर पहला नंबर है, यानी कि एक अंक है। अंक ज्योतिष में एक अंक से जोड़कर हम देखते हैं ए लेटर को, और ये मेष राशि के अंतर्गत आता है। अब ए अक्षर वाले का मूलांक एक है और उसके ऊपर सूर्यदेव की प्रमुख कृपा भी होती है। और साथ ही यदि ज्योतिष शास्त्र की बात करें तो यह अक्षर कृतिका नक्षत्र के अंतर्गत आता है। अब सूर्यदेव का ही यह नक्षत्र है, तो इस तरह से सूर्यदेव का विशेष प्रभाव होता है ए नाम वालों के ऊपर। तो ए नाम वाले जो हैं वो मेष राशि के अंतर्गत आते हैं और मंगल देव मेष राशि के स्वामी हैं और सूर्यदेव के मित्र भी हैं। तो ऐसे में दोनों ही ग्रह अग्नि तत्व प्रधान ग्रह है, यानी गर्म प्रवृत्ति के हैं। तो ए नाम वालों, आइए जानते हैं, अगर आपका नाम का पहला लेटर ए से शुरू होता है तो 2022 में आपका करियर, व्यवसाय, आपका लव लाइफ, वैवाहिक जीवन, धन, स्वास्थ्य, लगभग सब कुछ। तो शुरुआत करते हैं आपके करियर से। 2022 में कार्यक्षेत्र में बदलाव तो होंगे, क्योंकि जनवरी और फरवरी का महीना जो है वो खासकर जो लोग जॉब करते हैं उनका ट्रांसफ़र हो सकता है, नौकरी बदलने की संभावना बनी हुई है। हालांकि नई नौकरी आपके लिए अधिक फायदे देगा और फायदेमंद भी होगा। तो यकीनन करियर में विस्तार हो रहा है, पर आपने जो अभी तक कठिन मेहनत किया है उसका भी फल आपको मिलेगा। इस समय अगस्त के महीने में, क्योंकि आपका जो मेहनत का फल है अगस्त के महीने में आपको ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पर अगस्त के महीने में आपको अगर चीज़ों का आप ध्यान रखें तो उत्तम है। सितंबर का महीना आपको चीज़ों को और बेहतर करने का मौका देगा और दिसंबर के महीने में मान सम्मान, प्रतिष्ठा, पद की प्राप्ति होगी। जो लोग व्यवसायी हैं उनके लिए लाभ के अवसर तो मिलेंगे ही, लेकिन साथ ही आप तमाम योजनाओं को आगे बढ़ाने पर भी ध्यान देंगे। और इस समय अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर ये तीन महीने आपके जीवन में व्यवसायियों के लिए ज़्यादा अच्छा है और अगस्त और सितंबर का जो महीना है वो भी आपके लिए उत्तम है। तो यकीनन आप अपने व्यवसाय को बढ़ा पाएंगे। वैवाहिक जीवन की बात करें तो शुरुआत में थोड़ा सा कमज़ोर है, क्योंकि जीवन साथी के साथ सामंजस्य, तालमेल बिठाने में छोटी मोटी समस्याएं हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर आप इन परेशानियों को अगर आप प्यार से हैंडल करते हैं तो यकीनन वो बढ़िया है। पर जैसे ही शनिदेव और देवगुरु का राशि परिवर्तन होगा, आपके दाम्पत्य जीवन में खुशियां एक बार फिर से आ जाएगी।
अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ये जो पाँच महीने हैं दाम्पत्य जीवन बहुत ही खूबसूरत रहने वाला है। इसमें संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं और साथ ही अपनों के साथ मिलकर आप कुछ नया करेंगे। वैसे तो संतान को भी सफलता मिलेगी और संतान प्राप्ति के योग है, यकीनन ये चीज़ें आपके पक्ष में है। शिक्षा की बात करते हैं, जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि मेहनत और कर्म दोनों का फल यहाँ पर मिलेगा और आपको समय की अनुकूलता की वजह से अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो विद्यार्थियों के लिए अगस्त का महीना आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, मेहनत का फल भी मिल रहा है। उच्च शिक्षा के लिए आप प्रयासरत हैं तो आ, ये साल आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। अगर आप विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो थोड़ा सा मेहनत कीजिए, आपको इसका फल मिलेगा। लव लाइफ की बात करते हैं, 2022 आपको मनपसंद जीवन साथी चुनने का मौका देगा और अगर आप किसी से लव करते हैं तो उनसे विवाह करने की प्रबल संभावना भी बनी हुई है। हालांकि कुछ लोग ज़्यादा खुशनसीब होंगे, लव मैरिज में आपकी सहमति से जो माता-पिता का भी साथ मिल जाएगा तो अरेंज भी हो सकता है। हालांकि आप दोनों के बीच अगर प्रेम संबंध कमज़ोर है तो दूरियां आ जाएंगी, यानी कि या तो यहाँ प्रगाढ़ होगा या दूरियां आएंगी। वाद विवाद से बचिएगा, थोड़ा सा सावधानी अक्टूबर नवंबर के महीने में आपको रखना होगा। धन की बात करते हैं, वर्ष की शुरुआत आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। आपके अपने प्रयास से, मेहनत से, गुप्त स्रोत से आपको धन मिलेगा। धन की स्थिति मजबूत होगी और अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये जो पाँच महीने हैं ना, कर्ज चुकता होगा और ये समय इतना धन आएगा कि आप कर्ज मुक्त हो जाएंगे। अक्टूबर और नवंबर का महीना धन के मामलों में थोड़ा सा संभल के चलने का है और दिसंबर का महीना ज़्यादा अच्छा है। हालांकि कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करने में सावधानी रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए, आपके हम आपके स्वास्थ्य की बात करें तो सूर्य जो ग्रहों के राजा हैं और आपके अच्छे स्वास्थ्य के भी कारक है, तो ऐसे में स्वास्थ्य में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव 2022 में दिखेगा, तो अपने स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना होगा, क्योंकि 2022 की शुरुआत में थोड़ा सा स्वास्थ्य कमज़ोर है, ध्यान रखें अपना। और साथ ही सितंबर, अक्टूबर ये दो महीना जो है थोड़ा सा अपने पेट की समस्या से आपको बचना चाहिए, छोटे मोटे चोट चपेट लगने की संभावना है तो उनसे भी आपको बचना होगा। हालांकि अपने ऊपर थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है, जो लापरवाही है उसको बंद कीजिए। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए। देखिए, आपका जो सूर्य है वो आपका भाग्योदय करते हैं। रोज भगवान सूर्य को प्रणाम करके 27 बार गायत्री मंत्र जरूर पढ़ें। तो ये नाम वाले होते कैसे हैं? बहुत ही प्रभावशाली माने जाते हैं, क्योंकि ये लोग काफ़ी इंटेलिजेंट, स्मार्ट और प्रभावशाली व्यक्तित्व वाले होते हैं। इनका सेंस ऑफ ह्यूमर तो अद्भुत होता है। इनकी सोच, निर्णय लेने की क्षमता इनको हर जगह अव्वल नंबर पर रखती है और इन्हें हमेशा ही सीरियस रिलेशनशिप पसंद होता है, जिससे भी प्यार करते हैं, खुश रखते हैं। हालांकि कभी भी पब्लिक में प्यार का इजहार ये नहीं करते और लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए इतनी मेहनत करते हैं कि लक्ष्य खुद चलकर इनके तक आ जाता है। इनकी लाइफ पर किसी और का कंट्रोल हो ये इन्हें पसंद नहीं।
तो आपके लिए 2022 में शिक्षा करियर में भी आपको तरक्की मिलेगी, लेकिन आलस्य आपको त्यागना होगा, पढ़ाई पे फोकस करना होगा, अपने अंदर छिपे हुए प्रतिभा को निखारना होगा और व्यवसायियों को भी बड़ी खुशखबरी मिलेगी, पर धन के मामलों में आपको सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ना होगा। हालांकि लव लाइफ भी बढ़िया है, आपके सपने पूरे हो रहे हैं, धन की स्थिति भी अच्छी है, हालांकि धन बचा पाएंगे, कर्जों से मुक्ति होगी। तो कुल मिलाकर ये साल ढेर सारी खुशियां और छोटी मोटी परेशानियां लेकर आया है। तो साल को एंजॉय करें।